गुड मॉर्निंग बच्चों। आप सब कैसे हो? अभी हम हिंदी पढ़ेंगे। तो हिंदी में हम पहले क्या पढ़े थे? पहला वाला दिन हमने क्या पढ़ा था? स्वर वर्ण के बारे में। आपको याद है? हमने स्वर वर्णों के बारे में पढ़ा था। और स्वर किससे कहते हैं? मुंह खोलकर बिना किसी रुकावट के बोले जाने वाले वर्णों को स्वर कहते हैं। तो स्वर में हमने क्या क्या पढ़ा था लास्ट क्लास? अ, आ, ई ई। हमने क्या क्या पढ़ा था? अ, आ, ई ई। तो आज हम और कुछ नया अक्षरों को सीखेंगे और उनसे रिलेटेड कुछ वर्ड्स भी हम पढ़ेंगे। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? उ उ, री। ये तीन अक्षरों के बारे में हम पढ़ेंगे और सीखेंगे। तो हम क्या पढ़ेंगे? उ, छोटा उ, बड़ा उ, री। ठीक है बच्चों? तो हमने पढ़ा था अ से अनार, अ से अनार। और क्या क्या पढ़ा था हमने? अ से अमरूद, अ से अमरूद, अ से अचकन, अ से अचकन। तो फिर हमने क्या पढ़ा था? आ आ से आम, आ से आलू, फिर आ से आग।
फिर ई, हमने क्या पढ़ा था? ई, सो ई से इमली, ई से इमारत, ई से इमरती। फिर हमने पढ़ा था ई, बड़ी ई, ई से ईख, ई से ईद, ई से ईंट। तो बच्चों, ये क्या है? ये है उ, छोटा उ। ये क्या है? उ। मेरे साथ बोलिए, उ। उ से उल्लू, उ से उल्लू। उल्लू क्या है? आउल। उल्लू के बड़े बड़े आंखें होते हैं और वो रात को निकलता है, आपको पता है? तो बोलिए, उसे उल्लू, उसे उल्लू। फिर ये क्या है? उसे उपहार, उसे उपहार। तो आपके बर्थडे में आपको उपहार मिलते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगता है। उसे उपहार, उपहार क्या है? गिफ्ट। उसे उपहार, उसे उस्तरा, उसे उस्तरा। उस्तरा क्या है? रेजर। तो बच्चों, अभी हम देखेंगे कैसे लिखना है उ। ऐसे लिखेंगे, आप ध्यान से देखिए। इंग्लिश में जैसे आप थ्री लिखते हैं ऐसे। ये हो गया उ। और एक बार लिखेंगे, आप भी मेरे साथ हवा में लिखिए। ये हो गया उ। तो उ से उल्लू, उ से उपहार, उ से उस्तरा।
अब ये क्या है बच्चों? ये है ऊ। ये क्या है? ऊ। बड़ा ऊ। ये क्या है? ऊ। अभी ऊ से ऊन। ये क्या है? ऊ से ऊन। ऊन क्या है? ऊल, जिसे मम्मी स्वेटर बुनती है। ऊ से ऊल। ऊ से ऊन। अब ये क्या है? ऊ से ऊँट। ऊ से ऊँट। ऊँट क्या है? कैमल। ऊ से ऊँट। ऊ से ऊँट। अब ये क्या है? ऊ से उदबिलाव। ऊ से उदबिलाव। उदबिलाव क्या है? ऑटर। ऊ से उदबिलाव। अब आप मेरे साथ बोलिए। ऊ से ऊन। ऊ से ऊन। ऊ से ऊँट। ऊ से ऊँट। ऊ से उदबिलाव। ऊ से उदबिलाव। अभी हम देखेंगे कैसे लिखना है ऊ। ये क्या हुआ? ऊ, छोटा ऊ। फिर ऐसे ये हो गया बड़ा ऊ। और एक बार लिखेंगे। आप लिख रहे हो मेरे साथ? ये है बड़ा ऊ। ये क्या है? बड़ा ऊ।
ये क्या है बच्चों? ये है री। क्या है ये? री। री से ऋषि। री से ऋषि। ऋषि कौन है? सेंट। ऋषि बहुत ज्ञानी होते हैं। तो कैसे लिखेंगे हम ऋषि, री? ओके, अब हम सीखेंगे कैसे लिखना है री। ये हो गया री। और एक बार लिखेंगे। ये हो गया री। री से ऋषि। री से ऋषि। तो अब तक हमने क्या सीखा? अ, आ, ई ई। अभी सीख, हमने क्या सीखा? उ उ, री। हमने क्या सीखा बच्चों? उ उ, री। तो अभी हम एक गाना गाएँगे। आप, आपको एक गाना सीखना है। अ से री तक अक्षर है यहाँ पे। पहला अक्षर अ से री तक है। ठीक है बच्चों? तो पहला लाइन क्या है? अमरूद है हरा हरा। अमरूद कहाँ पे है? ये है अमरूद। ये कौन से रंग का है? हरा रंग। अमरूद हरा रंग का है। फिर आम है रस भरा। ये है आम। आम रसीला होता है ना? आम है रस भरा। अब ये क्या है? इमली। इमली तो खट्टी है भाई। इमली कैसी होती है? खट्टी खट्टी। इमली तो खट्टी है भाई। ईख मैंने खूब चबाई। ईख मैंने खूब चबाई।
उल्लू बोला, आई रात। उल्लू कहाँ है? ये है उल्लू। उल्लू बोला, आई रात। ऊँट रहा बालू में नाच। ये है ऊँट। ऊँट रहा बालू में नाच। ऊँट कहाँ पे रहता है बच्चों? ऊँट रेगिस्तान में रहता है और इसको रेगिस्तान का जहाज़ बोलते हैं। तो ऊँट रहा बालू में नाच। ऋषि है ज्ञानी बहुत महान। यह है ऋषि। ऋषि ज्ञानी होते हैं। ऋषि है ज्ञानी बहुत महान। ऋग्वेद का करते गान। ऋग्वेद का करते गान। अभी हम गाएँगे ये वाला गाना और आप मेरे साथ गाइए। अमरूद है हरा हरा, आम है रस भरा। अमरूद है हरा हरा, आम है रस भरा। इमली तो खट्टी है भाई, ईख मैंने खूब चबाई। इमली तो खट्टी है भाई, ईख मैंने खूब चबाई। उल्लू बोला आई रात, ऊँट रहा बालू में नाच। उल्लू बोला आई रात, ऊँट रहा बालू में नाच। ऋषि है ज्ञानी बहुत महान, ऋषि है ज्ञानी बहुत महान। ऋग्वेद का करते गान, ऋग्वेद का करते गान। तो फिर से बोले, अमरूद है हरा हरा, आम है रस भरा। आप बोल रहे हो मेरे साथ? अमरूद है हरा हरा, आम है रस भरा। इमली तो खट्टी है भाई, ईख मैंने खूब चबाई। उल्लू बोला आई रात, ऊँट रहा बालू में नाच। ऋषि है ज्ञानी बहुत महान, ऋग्वेद का करते गान।
और एक बार बोले, अमरूद है हरा हरा, आम है रस भरा, इमली तो खट्टी है भाई, ईख मैंने खूब चबाई। उल्लू बोला आई रात, ऊँट रहा बालू में नाच। ऋषि है ज्ञानी बहुत महान, ऋग वेद का करते गान। तो बच्चों, ये अ से री तक का एक गाना है। यहाँ पे ए, ऐ, अ, औ ये सब हमने नहीं सीखा, वो सब भी स्वर वर्ण होते हैं। फिर उन अक्षर, उन अक्षरों से भी कुछ लाइनें हैं ये कविता का, तो वो हम नेक्स्ट क्लास सीखेंगे। ठीक है, तो आप ये अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा गाना। और अभी हम देखेंगे सप्ताह के दिनों के बारे में हम लोग सीखेंगे। डेज ऑफ द वीक. तो एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? सात दिन होते हैं। और वो क्या क्या है हम आज हिंदी में सीखेंगे दिनों के नाम। तो पहला वाला जो है संडे, रविवार। हम क्या बोलते हैं? संडे, रविवार। आप मेरे साथ बोलिए, संडे, रविवार। नेक्स्ट मंडे, सोमवार। मंडे को क्या बोलते हैं हिंदी में? सोमवार। मंडे, सोमवार। नेक्स्ट ट्यूसडे। ट्यूसडे को क्या बोलेंगे? मंगलवार। ट्यूसडे, मंगलवार। ट्यूसडे, मंगलवार। ट्यूसडे, मंगलवार। उसके बाद क्या है? वेडनेसडे, बुधवार। वेडनेसडे, बुधवार। उसके बाद क्या है? थर्सडे। थर्सडे है गुरुवार।
इससे बृहस्पतिवार भी बोलते हैं। थर्सडे गुरुवार। थर्सडे गुरुवार। उसके बाद क्या आता है? फ्राइडे शुक्रवार। फ्राइडे शुक्रवार। फ्राइडे शुक्रवार। उसके बाद क्या है? सैटरडे। सैटरडे शनिवार। सैटरडे शनिवार। तो अब हम बोलेंगे हिंदी में दिनों के नाम। आप मेरे साथ बोलिए। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। इसको गाना में कैसे गाएंगे? रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। तो आपको याद हो गया दिनों के नाम। तो आज हमने क्या क्या सीखा? हमने उ, ऊ, री ये तीन अक्षरों को सीखा और एक सुंदर सा कविता भी हमने सीखा और डेज इन अ वीक हम लोग दिनों के नाम के बारे में भी सीखा। तो आप ये सब प्रैक्टिस कीजिएगा और नेक्स्ट क्लास हम और भी पढ़ेंगे स्वर वर्णों के बारे में। धन्यवाद बच्चों।